जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। जया पार्वती व्रत, जिसे विजया पार्वती व्रत भी कहते हैं, मुख्यतः गुजरात और मालवा क्षेत्र में मनाया जाता है। इस व्रत को विवाहित महिलाएं व कुंवारी कन्याएं रहती हैं। इस व्रत में माता पार्वती व शिव की पूजा की जाती है। यह कठिन व्रत पाँच दिनों का होता है। विवाहित महिलाएं अपने सुखमय जीवन के लिए यह व्रत रहती हैं, तो वहीं लड़कियां अच्छे वर की चाह में इस व्रत को पूरी श्रद्धा से करती हैं। जया पार्वती व्रत का वर्णन भविष्योत्तर पुराण में भी मिलता है। हर वर्ष आषाढ़ मास में शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को यह खास पर्व आता है। यह पर्व माता पार्वती की प्रसन्नता के लिए किया जाता है। मान्यताओं के अनुसार इस व्रत के बारे में भगवान विष्णु ने श्री लक्ष्मी जी को बताया था। यह व्रत मुख्य रूप से महिलाओं के लिए होता है, जिसको करने से स्त्रियां सौभाग्यवती होती हैं और कुंवारी कन्याओं को मनचाहा वर मिलता है। यह उत्तर भारत के हरतालिका और मारवाड़ के गणगौर और मंगला गौरी की तरह ही एक व्रत होता है। व्रत विधि: आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन सुबह नहाकर हाथ में जल लेकर जया पार्वती व्रत का संकल्प लें और प्रार्थना करें कि स्वाधीन धान से सिर्फ एक समय भोजन करेंगे ताकि ईश्वर पापों का नष्ट कर सौभाग्य का वर दे। इसके बाद अपने सामर्थ्य के अनुसार सोने, चांदी या मिट्टी के बैल पर बैठे शिव पार्वती की मूर्ति की स्थापना करें। स्थापना किसी पंडित के द्वारा घर पर अथवा मंदिर कहीं पर भी वेद मंत्रों से करवाएं या स्वयं करें। पूजन विधि: व्रत का संकल्प लेने के बाद सबसे पहले कुमकुम, कस्तूरी, अष्टगंध, सतपत्र व फूल चढ़ाएं। इसके बाद नारियल, दाख, अनार या जो भी मौसमी फल उपलब्ध हो अर्पित करें। अब विधि विधान से षोडशोपचार पूजन करें। माता पार्वती का स्मरण करें व उनकी स्तुति करें। देवी से कहें कि हे प्रथमे, हे देवी, हे शंकर की प्रिया, मुझ पर कृपा कर यह पूजन स्वीकार कर मुझे सौभाग्य का वर दे। इसके बाद व्रत से संबंधित कथा ब्राह्मण से सुने या स्वयं पढ़ें। कथा पूरी होने पर ब्राह्मणों को भोजन कराएं और उनसे आशीर्वाद लें। उसके बाद स्वयं नमक रहित भोजन करें। अगले दिन शिव पार्वती की पार्वती की मूर्ति का विसर्जन कर दें। इस प्रकार जया पार्वती व्रत विधि विधान से करने से माता पार्वती प्रसन्न होती हैं और हर मनोकामनाएं पूरी करने का आशीर्वाद देती हैं। जया पार्वती व्रत कथा। पौराणिक कथा के अनुसार किसी समय कौंडिन्य नगर में वामन नाम का एक योग्य ब्राह्मण रहता था। उसकी पत्नी का नाम सत्या था। उनके घर में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उनके यहाँ संतान नहीं होने से वे बहुत दुखी रहते थे। एक दिन नारद जी उनके घर पधारे। उन्होंने नारद जी की खूब सेवा की और अपनी समस्याओं का समाधान पूछा।
तब नारद ने उन्हें बताया कि तुम्हारे नगर के बाहर जो वन है उसके दक्षिणी भाग में बिल्व वृक्ष के नीचे भगवान शिव माता पार्वती के साथ लिंग रूप में विराजित हैं। उनकी पूजा करने से तुम्हारी मनोकामनाएं अवश्य ही पूरी होगी। तब ब्राह्मण दंपत्ति ने उस शिवलिंग को ढूंढकर उसकी विधि विधान से पूजा अर्चना की। इस प्रकार पूजा करने का क्रम चलता रहा और पाँच वर्ष बीत गए। एक दिन जब ब्राह्मण पूजन के लिए फूल तोड़ रहा था, तभी उसे सर्प ने डस लिया और वह वहीं जंगल में ही गिर गया। ब्राह्मण जब काफ़ी देर तक घर नहीं लौटा तो उसकी पत्नी उसे ढूंढने आई। पति को इस हालत में देख वह रोने लगी और वन देवता व माता पार्वती का स्मरण किया। ब्राह्मणी की पुकार सुनकर वन देवता और माँ पार्वती चली आई और ब्राह्मण के मुख में अमृत डाल दिया, जिससे ब्राह्मण उठ बैठा। तब ब्राह्मण दंपत्ति ने माता पार्वती का पूजन किया। माता पार्वती ने उनकी पूजा से प्रसन्न होकर उन्हें वर मांगने के लिए कहा। तब दोनों ने संतान प्राप्ति की इच्छा व्यक्त की। तब माता पार्वती ने पार्वती ने उन्हें विजया पार्वती व्रत करने की बात कही। आषाढ़ शुक्ल त्रयोदशी के दिन उस ब्राह्मण दंपत्ति ने विधिपूर्वक माता पार्वती का यह व्रत किया, जिससे उन्हें पुत्र की प्राप्ति हुई। इस दिन व्रत करने वालों को पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है तथा उनका अखंड सौभाग्य भी बना रहता है। इस व्रत का खाना, इस व्रत में नमक खाना पूरी तरह से वर्जित माना जाता है। इसके अलावा गेहूं का आटा, सभा सभी तरह की सब्जियां भी नहीं खाना चाहिए। व्रत के दौरान फल, दूध, दही, जूस, दूध से बनी मिठाइयाँ खा सकते हैं। व्रत के आखिरी दिन मंदिर में पूजा के बाद नमक, गेहूं के आटे से बनी रोटी या पूरी और सब्जी खाकर व्रत का उद्यापन किया जाता है। अगर पूजा में बालू रेत का हाथी बनाया है तो रात्रि जागरण के पश्चात उसे नदी या जलाशय में विसर्जित करें। तो यह था जया पार्वती व्रत की पूजन विधि, उसका महात्म्य और उसकी व्रत कथा। उम्मीद करती हूँ कि मेरा यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ उसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।